Hello everyone, welcome back to my channel NiviKiRasoi. So friends, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ विंटर स्पेशल रेसिपी और आज हम बनाने जा रहे हैं methi ki bhaji ke vade, यानी कि आप इन्हें bhaji vada भी कह सकते हैं। Bhaji vada आप पालक की भाजी के साथ या फिर methi ki bhaji के साथ बना सकते हैं, दोनों ही बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं दोस्तों। तो आज हम methi ki bhaji से bhaji vada बनाकर तैयार करेंगे। ज़्यादा देर ना करते हुए आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। सो, bhaji vada बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले आधा कप पोहे ले लिए हैं। एक स्ट्रेनर में पोहे लेने के बाद हम पहले इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे दो से तीन बार। अच्छे से वॉश करने के बाद हम इसे करीब करीब पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे, जिससे कि अच्छे से फूल जाए। तो ढककर आप इसे रेस्ट पर छोड़ दीजिए। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं पोहे अच्छे से फूल गए हैं और फूल कर एकदम सॉफ्ट भी हो गए हैं। दूसरे बोल में मैंने इन्हें ट्रांसफ़र कर दिया है। तो आपको करना क्या है, हाथों से इन्हें अच्छे से मैश कर लेना है। इस तरह से मसल मसल के आप इन्हें अच्छे से मैश कर लीजिए और मैश करने के बाद बाकी के इंग्रेडिएंट्स हम इसमें ऐड करेंगे। पोहे को अच्छे से मैश करने के बाद methi ki bhaji हम इसमें ऐड करेंगे। Methi ki bhaji को सबसे पहले हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है, उसके बाद वॉश कर लिया है और फिर रफली चॉप्ड करके इसमें ऐड किया है। एक कप से थोड़ा सा कम बेसन मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसके साथ ही एक मिक्सर का जार हम ले लेंगे, जिसमें हरा धनिया, हरी मिर्च और अदरक को हम ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर हरी मिर्च, धनिया और अदरक का पेस्ट हमने बना लिया है, जो कि हम इस बोल में ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर बाकी के मसाले कुछ ऐड कर रहे हैं। सबसे पहले एक चम्मच अजवाइन को क्रश करके आप इसमें ऐड कर दीजिए। दो से तीन चुटकी हींग का पाउडर इसमें ऐड कर रहे हैं। इसके साथ ही हम ऐड करेंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर रहे हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी का पाउडर, एक चम्मच सफ़ेद तिल मैंने इसमें डाल दी है, थोड़ा सा गरम मसाला और आधा चम्मच के करीब लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर रहे हैं। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। बाकी के मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक प्याज को मैंने लंबे लंबे पीसेस में कट कर लिया है, यानी कि स्लाइस में मैंने इसे कट किया है। प्याज ऐड करने के बाद सभी इंग्रेडिएंट्स को हमें बहुत अच्छे से मिला लेना है। ध्यान रखिए, मिलाने से पहले आपको इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। पहले सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिलाइए, जिससे कि मसाला कहीं पर कम कहीं पर ज़्यादा बिल्कुल भी ना रहे। अभी हमारा जो मिक्स है वो थोड़ा सा सूखा सूखा लग रहा है, इसलिए दो से तीन चम्मच पानी मैं इसमें और डालूँगी। तो यहाँ पर आप जैसा कि देख रहे हैं, बहुत ही कम क्वांटिटी में मैंने यहाँ पर पानी डाला है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। हमें मिक्स को ज़्यादा गीला नहीं करना है, क्योंकि हम इनके vade बनाकर तैयार करेंगे, ना कि भजिए। भजिए का जो मिक्स हम बनाते हैं वो थोड़ा सा गीला होता है और vade के लिए जो हम मिक्स बनाएँगे वो थोड़ा सा हमें सूखा ही रखना है। तो यहाँ पर दो बार मैंने दो से तीन चम्मच पानी डाल दिया है और आप देख सकते हैं vade का हमारा मिक्स है जो बनकर तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर अब आपको करना क्या है, हाथों को पहले अच्छे से वॉश कर लीजिए, उसके बाद ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लीजिए और तेल लगाने के बाद हमें इनके vade बनाकर तैयार कर लेने हैं। तो छोटे बड़े जैसे साइज़ के आप बनाना चाहते हैं वैसे बना सकते हैं।
जिस तरह से हम आलू की टिक्की बनाते हैं उसी तरह से आपको बनाना है। बस इनको आपको थोड़ा सा ज़्यादा प्रेस करना है, यानी कि इन्हें दबाकर थोड़ा सा पतला कर देना है, जिससे कि ये बिल्कुल bhaji vada जैसा दिखे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मैंने बना लिया है और एक और मैं आपको बनाकर बता रही हूँ। पहले लड्डू की तरह गोल गोल कर लीजिए, उसके बाद दोनों हाथों के बीच में इन्हें प्रेस कर दीजिए और इसी तरह से मैंने सभी bhaji vada बनाकर तैयार कर लिए हैं। कढ़ाई को मैंने पहले ही गैस पर चढ़ा दिया था, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखिए और मीडियम फ्लेम पर bhaji vada को आप फ्राई कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने एक बार में चार bhaji vada डाले हैं और डालने के बाद तुरंत आपको इन्हें अलट पलट नहीं करना है। करीब करीब तीस सेकेंड के लिए आप इन्हें फ्राई होने दीजिए और उसके बाद ही इन्हें पलटिए। और ये भी ध्यान रखिए गैस की फ्लेम को मीडियम पर ही रखिए, हाई फ्लेम पर अगर आप फ्राई करेंगे तो ऊपर से जल जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अलट पलट करके मीडियम फ्लेम पर चारों साइड से हल्का ब्राउन होने तक हम इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो अगर आप इस तरह से अल्टी पल्टी करते रहेंगे तो ये जलेंगे भी नहीं और अंदर से भी बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैं बाकी सारे bhaji vade भी फ्राई कर लूँगी। तो एक बार का हमने इन्हें फ्राई कर लिया है तो इन्हें हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे और बहुत ही बढ़िया से हमारे टेस्टी और डिलीशियस bhaji vade बनकर तैयार हो चुके हैं। इन्हें आप ग्रीन चटनी या टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। दोस्तों, ठंड के मौसम में यानी कि सर्दियों में आप ये bhaji vada बनाकर सबको खिलाएंगे ना तो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे, यकीन मानिए। पालक के तो आपने कई बार खाए होंगे, methi ki bhaji ke vade एक बार बनाकर देखिए, ये भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे अमेजिंग रेसिपीज़ के वीडियोस देखने के लिए। हम जल्दी ही हाजिर होते हैं एक नई रेसिपी के साथ, एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।